हेलो फ्रेंड्स, आज हम करने वाले हैं Botany की practice set और 15 तक हम कर चुके थे, उसके आगे आज हम करेंगे अगले क्वेश्चंस। तो ये सभी क्वेश्चन आए हुए हैं exams में। तो देखो शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। The association of ants with some members of the family Rubiaceae is known as. Rubiaceae family में चींटियाँ रहती हैं, उस, अ, पेड़ पे जो तने होते हैं उस पे छोटे-छोटे जीव होते हैं, कुछ एनिमल्स के जो अंडे होते हैं, एग होते हैं, उन्होंने वहाँ पे एग ले किए होते हैं, तो उन एग को खाने के लिए चींटियाँ वहाँ पे जाती हैं, ठीक है। और बदले में वे क्या करती हैं, प्लांट की हेल्प करती हैं। अगर वे जो अंडे हैं उससे बच्चे निकलते हैं तो फिर प्लांट तब तक ख़त्म हो जाता है। आपने ऐसा गुड़हल वगैरह में देखा होगा कि वहाँ पर चींटियाँ भी देखी होंगी और वैसे एग भी देखे होंगे, वहाँ पर जो एग लेइंग होते हैं, तो उस एग को खान कर चींटियाँ हेल्प करती हैं पौधे की, और पौधे से उन्हें भोजन मिल जाता है। तो इस तरह से दोनों एक दूसरे की हेल्प करते हैं। तो इसको कहते क्या हैं, मिर्मेकोफिली। क्या कहते हैं, मिर्मेकोफिली कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। बाकी आप जानते होंगे ऑर्निथोफिली क्या है, बर्ड के द्वारा पॉलिनेशन जो होता है चिड़ियों के द्वारा, उसे ऑर्निथोफिली कहते हैं, ठीक है। और जो हवा से होता है उसे एनिमोफिली कहते हैं, ठीक है। तो ये सब आपको पता है। और इंसेक्ट के होगा तो एंटेमोफिली कहेंगे। तो यह पॉलिनेशन का टाइप है और यहाँ पर यह साथ एक दूसरे का साथ दे रहे हैं चींटियाँ और पौधे, उसका एग्जाम्पल है। अगला, अम, which of one of the following is a pseudocarp. इसमें से स्यूडोकार्प कौन सा है? तो देखो स्यूडोकार्प क्या होता है, स्यूडोकार्प का मतलब कूटफल। जब अंडाशय के सिवा, मतलब फल क्या होता है, ओवरी, मैच्योर ओवरी जो होती है उसी को फ्रूट कहते हैं। और जब फ्रूट का निर्माण मैच्योर ओवरी के अतिरिक्त और भी भागों से हुआ हो तो उसे क्या कहते हैं, स्यूडोकार्प कहते हैं। तो जैसे कि अगर हम बात करें एप्पल की, तो एप्पल में देखते हुए ऐसे सीड हैं और सीड के ऊपर से एक पतली सी लेयर होती है, पतली सी, एकदम पतली सी लेयर होती है, वो होती है ओवरी। और उसके बाद ये जो, जो हम खाते हैं, जो खाने योग्य भाग होता है, अ, एप्पल का, वह क्या होता है, थैलमस होता है। तो हम इसमें खाते क्या हैं, थैलमस को खाते हैं, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, स्यूडोकार्प कहते हैं। अगला question, the part of the flower of crocus, the part of the flower of crocus that yield saffron. यहाँ पर पूछ रहा है जो केसर होता है, केसर किससे मिलता है? तो क्रोकस उस प्लांट का नाम है, और जो सेफ्रॉन हमें मिलता है वह सेफ्रॉन मिलता है स्टाइल और स्टिग्मा से। ब्लू फ्लावर्स होते हैं और उस फ्लावर्स में ऐसे, अ, स्टाइल है यहाँ पर और स्टिग्मा है। एक में सिर्फ तीन मिलते हैं, एक पौधे में सिर्फ तीन केसर के, ये जो केसर के ऐसे ही तो केसर होता है ना, तो सिर्फ तीन ही केसर के स्टिग्मा और स्टाइल मिल सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, retort cells are found in, retort cell किस में पाया जाता है? तो देखो रिटॉर्ट सेल ना सबसे खास बात होती है sphagnum की। किसकी खास बात होती है? sphagnum की। और sphagnum की खास बात है रिटॉर्ट सेल यह होता कैसा है? तो रिटॉर्ट सेल में बड़ी बड़ी सेल्स होती हैं, ठीक है, बाकी सेल्स से अलग थोड़ी सी बड़ी बड़ी सेल्स होती हैं इसमें रिटॉर्ट सेल में, ठीक। और यह रिटॉर्ट सेल हेल्प करता है पानी को एब्जॉर्ब करने में। अच्छा, sphagnum के बारे में हम क्या जानते हैं कि ऐसा मॉस है, ब्रायोप्सिडा है, मतलब bryophyta का पार्ट है ना यह। तो sphagnum की खास बात क्या होती है, यह मॉस है और सबसे ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब, इसमें सबसे ज़्यादा bryophyta में सबसे ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करने का काम कौन करता है? sphagnum करता है। इसीलिए जो sphagnum है इसको पीट मास भी कहते हैं, पीट मास। और साथ में sphagnum की हेल्प, sphagnum का बहुत ज़्यादा इकोनॉमिकली इम्पोर्टेंस इसी वजह से है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो जहाँ पर मिट्टी वगैरह ना हो तो खाद के रूप में भी इसका यूज कर लेते हैं। कहीं एक जगह से दूसरी जगह अगर ले जाना है किसी पौधे को तो वहाँ पर भी हम sphagnum का यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो बहुत जगहों पर sphagnum का यूज किया जाता है, इसीलिए यह इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट प्लांट है। अच्छा, इसमें जो मेन पार्ट होता है वो कौन सा होता है? Gametophyte stage. Gametophyte stage sphagnum की मेन कंडीशन होती है, इसी की नहीं होती है, सभी bryophyta की यह जो मेन पार्ट होता है वो क्या होता है? गैमेटोफाइट होता है। इसकी और खास बता बातें बताऊं अगर sphagnum की, तो इसमें क्या पाया जाता है? प्रोटोनीमा, जो थैलाइड होता है वह क्या होता है? प्रोटोनीमा होता है। और इसमें जो गैमेटो फोर होता है वह कैसा होता है? इरेक्ट गैमेटोफोर होता है। तो इसकी कुछ खास बातें हैं, जान लो यहाँ पर, इससे क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, तो इसलिए मैं आपको थोड़ा सा बता दें। और इसकी लीफ कैसी होती है? स्पाइरली अरेंज्ड होती हैं, स्पाइरल फॉर्म में लीफ होती हैं। अच्छा, एक बात और, इनकी जो लीफ होती हैं सभी इतनी स्पाइरल होती हैं, मतलब एक जगह इकट्ठी होती हैं। और जो इनका राइजॉइड होता है, मतलब राइजॉइड इनका ही एक राइजॉइड है जो मल्टी सेलुलर और ब्रांच होता है। कैसा होता है? मल्टी सेलुलर और ब्रांच होता है। और इनमें इलास्टर्स, इलेटर्स नहीं पाए जाते हैं। अच्छा, हम जानते हैं जितने भी मॉस होते हैं मॉस में इलेटर्स नहीं पाए जाते हैं। इसके साथ ही स्यूडो इलेटर्स पाए जाते हैं किसी में। किस में पाए जाते हैं स्यूडो इलेटर्स, आपको पता है तो मुझे बताओ किसमें? एंथेरोसिरास में। एंथेरोसिरास में क्या होता है? ये पाए जाते हैं। और एंथेरोसिरास को क्या कहते हैं? हॉर्नवर्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? हॉर्नवर्ट। तो हॉर्नवर्ट में क्या पाया जाता है? उसमें पाया जाता है स्यूडो इलेटर्स, ठीक है। और इलेटर्स किसमें पाए जाते हैं? रिक्सिया में। किसमें पाए जाते हैं? रिक्सिया में इलेटर्स पाए जाते हैं, ठीक।
तो अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है twenty, cylindrical capsule with pseudo elaters is present in. जो सिलेंड्रिकल कैप्सूल होता है स्यूडो इलेटर्स के साथ, वह किसमें प्रेजेंट होता है? तो वह प्रेजेंट होता है किसमें? एंथोसेरॉस में। किसमें? एंथोसेरास में। और एंथोसेरास को क्या कहते हैं? हॉर्न वर्ट कहते हैं। अगला क्वेश्चन है while oil is a reserve food in, oil किसमें रिजर्व फूड की तरह होता है? तो देखो जो ऑयल है ना वो बाउचेरिया में रिजर्व फूड की तरह होता है। बाउचेरिया जो है उसमें रिजर्व फूड होता है। और ये बाउचेरिया, क्लेमाइडोमोनास, ओडोगोनियम, कारा, ये सभी क्या हैं? एल्गी है ना। तो इसी में जो बाउचेरिया है उसमें इसको क्या कहते हैं? येलो ग्रीन एल्गी। बाउचेरिया को क्या कहते हैं? येलो ग्रीन एल्गी। जबकि क्लेमाइडोमोनास है, ओडोगोनियम, कारा, ये सब क्या है? ग्रीन एल्गी हैं, ठीक है। और इनकी एक खास बात बताएं, इन सब में स्टार्च होता है। जैसे फूड जो स्टोर फूड होता है वह क्या होता है? स्टार्च। क्लेमाइडोमोनास, ओडोगोनियम और कारा में स्टार्च होता है। जबकि बाउचेरिया में क्या होता है? अभी बताया मैंने आपको क्या होता है, ऑयल होता है। अरे इसी का एक क्वेश्चन ही वही है। अगला question, isomorphic alternation of generation is found in. तो देखो इसका मतलब है आइसोमॉर्फिक, आइसोमॉर्फिक का मतलब क्या है? बराबर बराबर, एक जैसा। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन का क्या मतलब होता है कि एक पार्ट होता है गैमेटोफाइट और दूसरा होता है स्पोर, मतलब एक में गैमेट बनते हैं जो हैप्लाइड होते हैं, एक में स्पोर बनते हैं जो डिप्लाइड होते हैं। कुछ ऐसे जैसे अगर हम बात करें bryophyta की, तो bryophyta में क्या होता है? गैमेट जो होता है मेन प्लांट होता है, स्पोर बस उस पर निर्भर होता है। ठीक ऐसे ही अगर हम बात करें pteridophyta की, तो उसमें स्पोर जो होता है, स्पोरोफाइट, वह क्या होता है? मेन प्लांट होता है, जबकि गैमेट उस पर मतलब अलग होता है। तो इसी तरह से कुछ ऐसे पौधे जिनमें कि स्पोर और गैमेट, जो स्पोरोफाइट है और गैमेटोफाइट, दोनों स्टेजेस समान होती हैं, तो उनको कहते हैं आइसोमॉर्फिक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। और यह कब पाया जाएगा? bryophyta से पहले वाले पौधों में, जो और भी ज़्यादा कैसे हैं, जो ईजी हैं, इनसे भी कम, इनसे ज़्यादा इजी हैं या फिर सिंपल प्लांट्स हैं, उनमें ये पाया जाएगा। तो ये किसमें जाए पाया जाता है? एक्टोकार्पस में। और ये किसके हैं, किस से बिलोंग करते हैं, ये आप मुझे बता देना। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है which are the following statement is correct. कौन सा स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है? वायरस आर ऑब्लिगेट पैरासाइट, तो यह तो बिल्कुल यहीं से पहला आंसर ही सही हो गया। ऑल फंजाई आर पैथोजेनिक नहीं, ऑल एल्गी आर यूकैरियोट्स नहीं, bacteria are always harmful to mankind ऐसा भी नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही हो जाएगा। अगला question, bryophytes are different from algae. जो ब्रायोफाइट्स होते हैं वे एल्गी से डिफरेंट होते हैं, ऐसा उनमें क्या होता है? Land habit, Sterile jacket layer, motile biflagellate gametes, gametophytic plant body. तो इसमें सबसे अलग जो होता है वह क्या होता है? Sterile jacket layer. Sterile jacket layer किसकी खास बात होती है? bryophyta की, और एल्गी में यह बिल्कुल भी नहीं पाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, late blight of potato is caused by. Late blight of जो पोटैटो होता है वह किसकी वजह से होता है? तो लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो होता है फाइटोफ्थोरा की वजह से। फाइटोफ्थोरा में क्या होता है, इसकी वजह से जो लेट ब्लाइट ऑफ पोटैटो होता है वो विंड की, हवा की वजह से होता है। इसके स्पोर हवा में उड़ के जाते हैं और पौधों पे चले जाते हैं और उनकी स्टेम को ख़राब कर देते हैं, और उसकी वजह से जो पोटैटो होता है ना, वह आपने देखा होगा कुछ ऐसे पोटैटो जो ब्लैक ब्लैक से हो जाते हैं, और इसकी वजह से पूरी की पूरी फसल बर्बाद हो जाती है। क्योंकि हवा की वजह से जा रहा है तो जितनी खेतों में जाएगा पूरी सारी फसल बर्बाद हो जाती है, और इसका कोई उपाय भी नहीं है उसे रोकने का। यह किया जाता है कि जितनी जल्दी पता चल जाए कि यहाँ पर रेड इसकी मतलब इससे संक्रमित हैं पौधे, तो उन सारे पौधों को जला दिया जाता है। यही एक उपाय है उससे बचने का, बाकी कोई भी अभी तक पता नहीं चला कि इसको हम कैसे बच सकते हैं। अगला क्वेश्चन है वायरस कॉन्टेंट्स। वायरस में क्या होता है? Only RNA, only DNA, either DNA और आरएनए, तो ये तो जानते ही हो, ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। अगला क्वेश्चन है in bacteria the condition where a single flagellum is present at one pole is called. यहाँ पर पूछ रहा है बैक्टीरिया की ऐसी कंडीशन जहाँ पर एक सिंगल फ्लैजिलम प्रेजेंट हो। कहाँ पे हो? एक सिंगल प्रेजेंट हो, एक ही फ्लैजिलम है तो उसे क्या कहेंगे? मोनोट्राइकस कहेंगे। लोफोट्राइकस का मतलब क्या? लोफो का मतलब होता है गुच्छा, तो जब गुच्छे में होगा तो क्या कहेंगे? लोफोट्राइकस। एम्फी का मतलब दोनों तरफ, तो अगर दोनों तरफ होगा तो उसे क्या कहेंगे? अगर मतलब ऐसे मोनोट्राइकस ये हो गया, एक ही है। लोफोट्राइकस ये देखो गुच्छे में होगा, ठीक। एम्फीट्राइकस दोनों तरफ होगा। अब ये दोनों तरफ क्या होगा? गुच्छे में भी हो सकता है और सिंगल भी हो सकता है। पेरीट्राइकस पूरी बॉडी पर होगा, मतलब पूरे सेल पर ऐसे होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। In Lycopodium actinostele is present in the species. जो एक्टिनोस्टील होता है लाइकोपोडियम में वह आ, क्या होता है? एक्टिनोस्टील किस में पाया जाता है? तो देखो एक्टिनोस्टील सबसे बात पहले बात करें तो एक्टिनोस्टील का किसका पार्ट है? प्रोटोस्टील का। किसका पार्ट है? प्रोटोस्टील का। प्रोटोस्टील को चार तरह से बांटा गया है। चार तरह से जो बांटा गया उसमें क्या है? पहला है हैप्लोस्टील, दूसरा ही है एक्टिनोस्टील, तीसरा है प्लेक्टोस्टील और चौथा क्या है? मिक्स्ड प्रोटोस्टील। हम ये चारों आपको बता चुके हैं, तो स्टील वाला अगर वीडियो नहीं देखा होगा तो उसको देख लेना। तो और पता है लाइकोपोडियम में जो स्टील पाया जाता है वह प्रोटोस्टील होता है, लेकिन अलग अलग जो इसके स्पेसीज हैं, अलग अलग स्पीसीज में अलग अलग पाया जाता है यह प्रोटोस्टील। तो जो हैप्लोस्टील है, हैप्लोस्टील की अगर बात करें तो वह मोस्टली कहाँ पाया जाता है? हैप्लोस्टील अगर बात करें तो वह सिलेजिनेला में पाया जाएगा। एक्टिनोस्टील की बात करें तो वह पाया जाता है लाइकोपोडियम सेरेटम में। ठीक है, लाइकोपोडियम सेरेटम में क्या पाया जाता है? एक्टिनोस्टील पाया जाता है, ठीक है। और उसके बाद अगर क्लेवेटम की बात करें, लाइकोपोडियम क्लेवेटम, तो उसमें पाया जाता है प्लेक्टोस्टील और वॉल्व्यूबाइल, वॉल्व्यूबाइल और साथ में क्या है लाइकोपोडियम क्लेवेटम, इन दोनों में पाया जाता है क्या? प्लेक्टोस्टील, ठीक है। और उसके बाद लाइकोपोडियम सरनम में पाया जाता है मिक्स्ड प्रोटोस्टील, ठीक। तो इस तरह से आपने इसको देख लिया। आगे बढ़ते हैं फिर अगला question, heterospory has been reported in, heterospory किसमें पाया जाता है? तो हम जानते हैं लाइकोपोडियम एक्विसिटम, इन दोनों में क्या होता है? होमोस्पोरस है, जबकि सिलेजिनेला क्या है? हेट्रोस्पोरी है। अगला क्वेश्चन, अरे हम तो आंसर नहीं दिखा है, देखो heterospory, heterospory has been reported Lycopodium और इक्विसेटम में क्या होता है? होमोस्पोरी होती है, और सिलेजिनेला में क्या होता है? हेट्रोस्पोरी होती है। अगला question, Chilgoza is a seed of, चिलगोजा किसका सीड है? तो यह किसका है? पाइनस, पाइनस का है ना, और पाइनस में भी किसका? पाइनस जेरार्डिनाइना का है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, कोरेलॉइड रूट, कोरेलॉइड रूट्स जो साइकस में प्रेजेंट होती हैं, इसमें क्या होता है? तो इसमें साइनोबैक्टीरिया होते हैं, दोनों एक दूसरे का साथ देते हैं, दोनों ही एक दूसरे के साथ होते हैं। तो कोरेलॉइड रूट में क्या होता है? साइनोबैक्टीरिया होते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कुछ ज़्यादा नहीं बताना है, क्योंकि अगर साइनोबैक्टीरिया की बात करें तो इसकी साइकस की, तो साइकस पूरा एक चैप्टर है, तो आप लोग जानते होंगे, उसके बारे में कुछ नहीं बताएंगे। अगर पढ़ना होगा तो आप मुझे बता देना, इसकी एक वीडियो बनानी पड़ेगी फिर तो। अगला क्वेश्चन है the fungus without mycelium, ऐसे कौन से फंगस हैं जिसमें माइसेलियम नहीं पाया जाता? तो हम जानते हैं राइजोपस ही एक ऐसा है बेचारा जिसमें माइसेलियम का निर्माण नहीं हुआ होता है। अगला, gametophyte phase is dominant, gametophyte phase किसमें डोमिनेंट होता है? तो ये तो सबको पता है, आप सबको पता है किसमें डोमिनेंट होता है, bryophyta में। तो ऑप्शन भी दिखाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन दिखा दे रहे हैं, देखो यहाँ पे क्या है, bryophyta में। bryophyta में क्या होता है, गैमेटोफाइट स्टेज डोमिनेंट होती है। और अगर bryophyta से आगे बढ़े स्यूडोफाइटा में, स्यूडोफाइटा में तो उसमें क्या होता है, इसमें कौन सा गैमेटोफाइट, स्पोरोफाइट ज़्यादा डोमिनेंट होती है। अगला क्वेश्चन है T series bacteriophage can be recognised by its, जो टी सीरीज बैक्टीरियोफेज होते हैं उनको हम कैसे रिकॉग्नाइज करेंगे? तो देखो टी सीरीज जो बैक्टीरियोफेज हैं वो ऐसे होते हैं, लार्वा के शेप में होते हैं, ठीक है। इनमें एक टेल होती है और हेड होता है, टेल और हेड दोनों होते हैं और इसी को क्या कहते हैं? टैडपोल शेप। तो option number A, tadpole shape के जो लार्वा के साइज, टैडपोल शेप में जो होते हैं उनको क्या कहते हैं? टी सीरीज बैक्टीरियोफेज कहते हैं। In gymnosperms the seed are naked because they lack lack क्या होता है, जैसे हम जानते हैं जो जिम्नोस्पर्म है उसमें सीड तो पाए जाते हैं, यहीं से सीड की शुरुआत होती है जिम्नोस्पर्म से, लेकिन यह नेकेड सी होते हैं, मतलब खुले सी होते हैं, सीड होते हैं, ठीक है। तो क्यों होते हैं? क्योंकि इसमें पेरिकार्प तो पाया ही नहीं जाता है। पेरिकार्प क्या होता है? जो फल की भित्ति होती है, जो लेयर होती है, ऊपर की कवर जो होती है, उसके क्या कहते हैं? पेरिकार्प। तो पेरिकार्प ना पाए जाने की वजह से इसका जो कवर नहीं पाया जाता है इसके सीड के ऊपर। अगला question, the characteristic pigment of cyanobacteria, जो साइनोबैक्टीरिया है उसका कैरेक्टरिस्टिक पिगमेंट क्या है? तो फाइकोसाइनिन है। फाइकोसाइनिन किसका कैरेक्टरिस्टिक पिगमेंट है? साइनोबैक्टीरिया का। इसके बाद अगर हम बात करें एंथोसाइनिन की, तो यह क्या होता है, जैसे ब्लैक राइस होता है ना, जो नीला या फिर काला रंग आप देखते हैं फलों के अंदर, फलों में, या तो उस वो वजह होती है एंथोसेरिन साइनिन की, ठीक है। और अगर फ्यूकोजैंथीन की बात करें तो ब्राउन एल्गी जो होती हैं, ब्राउन एल्गी का जो कलर होता है वो फ्यूकोजैंथीन की वजह से होता है। और फाइकोइरिथ्रिन, फाइकोइरिथ्रिन जो रेड एल्गी होती है उसका कलर होता है फाइकोइरिथ्रिन, जो पिगमेंट पाया जाता है और रेड एल्गी में पाया जाता है। तो fuco brown, phyco red, antho black rice, ठीक है, याद रह जाएगा ना। आगे देखते हैं अगला question, the smallest free living organism, smallest free living organism है तो कुछ नहीं बताना है, माइकोप्लाज्मा, ठीक है, यहाँ पे पीपीएलओ। अगला question, the asexual sporo, sporangiospores that are non motile are termed. Asexual sporangiospores जो कि नॉन मोटाइल हैं उनको क्या कहेंगे? एप्लाइनोस्पोर। नाम से ही लग रहा है ना, ए मतलब नहीं है, एक प्लेन में है, ऐसे स्पोर जो एक प्लेन में हो, तो एक प्लेन में है तो नॉन मोटाइल होंगे, ठीक है। या फिर ऐसे याद कर लो, ए मतलब नहीं, जो चल नहीं सकते वो क्या होंगे? एप्लाइनोस्पोर होंगे, नॉन मोटाइल होंगे। अगला question, food stored in the leaves of, कौन है जिसकी पत्तियों में फूड स्टोर होता है? तो देखो जो प्याज होती है, प्याज में सिर्फ पत्तियां ही पत्तियां तो दिखती हैं, और क्या दिखता है? तो जो फूड स्टोर हुआ होता है नीचे वो क्या होता है? पत्तियों के रूप में होता है। अच्छा, आप मुझे एक, इसे मैंने किसी क्वेश्चन में बताया था शायद, पिछले क्वेश्चन में मैंने बताया था आपको, नहीं पिछले क्वेश्चन में नहीं, मैंने जब आपको बात की थी पोटैटो और स्वीट पोटैटो को, तो मैंने आपको इसके बारे में कुछ बताया था एविडेंस के रूप में यह यूज किया जाता है, या एक एविडेंस है इवोल्यूशन का।
तो आप मुझे ये ज़रूर बताना कि यह क्या होता है, रूट होता है या सूट होता है? इसमें जो फूड स्टोर होता है वो रूट में होता है या सूट में होता है? और साथ ही मुझे बताना शुगर कैन में कहाँ पे होता है। अगला, name the fungus that is edible, कौन सा ऐसा फंगस है जो खाया जा सकता है? तो पेनिसिलियम तो दवाई है, राइजोपस म्यूकर सोच भी नहीं सकते, और मार्केला क्या है, एक खाने वाला जो एडिबल है, एडिबल है या खाने के लायक फंगस है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्पेसीज प्लांटेरम वाज पब्लिश्ड इन। तो सबसे पहली बात तो स्पेसीज प्लांटेरम किसने लिखा था, मतलब इसे लिखा किसने, लीनियस ने, ठीक है। और इसमें क्या है, द्विनाम पद्धति के जनक है ना वो, तो इसमें प्लांट्स के बारे में, स्पेसीज प्लांटेरम में प्लांट्स के बारे में है, जिसमें उसमें इनके दो नाम दिए गए हैं। और इसे जब पब्लिश किया गया था तो वो समय था एक मई सत्रह सौ तिरपन, एक मई सत्रह सौ तिरपन में। Characters of both Coniferia and cycads are found in, जो कोनिफो कोनिफेरा और साइकेड्स के दोनों के गुण किसमें पाए जाते हैं, जिंगो में। किसमें पाए जाते हैं, जिंगो, जिंगो लाला, ठीक है, किसमें पाए जाते हैं, जिंगो में। अगला क्वेश्चन है helical contractile sheath, helical contractile sheath किसमें पाई जाती है? तो जब सीथ की बात आ जाए तो यह जो पाया जाता है किसमें पाया जाता है, वायरस में। सीथ किसमें पाया जाता है, वायरस में। और यहाँ पर जो वायरस दिया हुआ है उसमें कौन सा वायरस में पाया जाता है, बैक्टीरियोफेज वायरस में। सीथ वायरस में पाई जाती है, लेकिन हेलिकल कॉन्ट्रेक्टाइल सीथ किसमें पाई जाती है, बैक्टीरियोफेज में पाई जाती है।